अगे तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को तो यह है नीट और मेंस की दुनिया और इस दुनिया में अगर आपने कोशन अटेम्ट कर लिए या सीख लिए तो आपने कुछ बड़ा अचीव किया है ठीक है तो आपने इस थर्ड चैप्टर में पूरी प्रैक्टिस के दोरान आज में आपके पास उसके जो लिंक के हो सेंड कर दिया था उसके बाद आप यहां आते हो तीसरे लेवल पर जो की फाइनल लेवल है नीट और मेंस का ठीक है देखते हैं कितने ऐसे कोशन है जो आप कर पाऊगे हम 25 कोशन अटेम्ट करेंगे पूरे बचे हुए जो समय में और स्टाट होती है पहले कोशन से तो फर्स्ट कोशन यह रहा आपके सामने सो समझ के बताना देखो मैं बता दूँँ आपको 25 कोशन में से लगा लो 85 परसेंट कोशन का जो लिंक है वो सीधा-सीधा एग्जांपल और एंस याटी से तो पहला कोशन है आपको बताना है कि स सकते हैं तो यहां नियों तक फस्ट आयने से एंथा आपके की बात करें तो कौन सा ऑप्सन करेक्ट है मैं हिंट देता रहूंगा हर कोशन में इस कोशन में दो टर्निंग पॉइंट है अगर वह आप क्रोस कर गए तो आप का आंसर करेक्ट माना जाएगा ठीक है तो स्टार्ट हो जाते हैं आज की कहानी से और यह कहानी 25 तक चलेगी देखते हैं कितने आंसर ऐसे हैं जो बिल्कुल परफेक्ट आएंगे फिर मैं एक एक करके इसको एक्स्प्लेइन भी करूंगा भूमिका रुतुजा रागव भाई तीनों के तीनों गलत है और कोई वैलकम टुदा नीट एंड मेंस और जो एक बार अटेंब करेगा उसके बार अटेंब नहीं कर सकता वो अंजली बंसल राज ये दोनों करेक्ट हैं वंस भी गलत है असली जो दुनिया है ना असली जो रियल स्ट्रॉगल है वो यह है अब यहां से छटके अलग अलग चैम्पियन आएंगे आपके सामने रिष्टी बीगलत है प्राची प्राची चैम्पियन भी गलत है हेमंद आर्या भी गलत है तो जो ठीक है वह अंजली है और राज यह दो ठीक है चलो अब क्यूंकि हमें टाइम भी मैनेज करके रखना पड़ेगा 25 टार्यट है तो देखते हैं कि इसमें दो टर्निंग पॉइंट बताए थे मैंने एक टर्निंग पॉइंट तो है बेरिलियम और बोरोन और दूसरा टर्निंग पॉइंट है आपका ऑक्सिजन और नाइट्रोजन ठीक है ना यह नही से दो टर्निंग पॉइंट पड़े हैं क्या बेरियलियम की ज्यादा होती है बोरोन से पता है क्यों क्योंकि टू एस ऑर्बिटल जो होता है इसका वो न्यूकलेस के ज्यादा क्लोज होता है ठीक है ऐस कंपेरेजिन टू टू पी अच्छा नाइट्रोजन और ऑक्शन में क और और ऑक्शन नाइटोजन आपका एंचिए अचिए का कोस्ट नंबर वड़ा पॉपलर को से नंबर 16 अभी भी आ रहा है इसमें ज़्यादारी से अपना जो लिंक उसको भी देख रहे हैं तो वह तो करीद देंगे वाई एंचिए एक्जांपलर मेंसे बी जा रहे हैं त तो वह तो करें देंगे इन में से कौन सा ओप्षिन करेक्ट है तो जो आंसर है वो यह हैं इस तरह से हैं रुटुजा वेरी गूड रुटुजा पूर्वा प्राची हर स्रिस्टी सारे ठीक है रागव गलत है अंजली गलत है भूमिका ठीक है सक्षम बंसल ठीक है हिमानसी भारदवाज ठीक है बहुत बढ़िया हिमानसी सक्षम निखिल गलत है बंस ठीक है तो तो करेक्ट आंसर था इसमें D-Option यह D-Option करेक्ट है वह बने पता दुक कैसे इसूंग तो पहले का तो भी हो गया पहले का भी कहां नहीं जो काट दो यहीं होती है ट्रिक एक्जाम में जल्दी करने की ट्रिक बताँग आपको दूसरा है यह rumah विय elaborोटOoh बैस्ते इक्जमपल आप थरिक तो दूब सबस्यारी थे का यह सी कि दूसरे का डी वह यहां भी है और यहां भी लेकिन अब तो हम सब क्लियर ही हो गया तो यह भी गलत हो गया तीन गलत होगे यह ठीक हो गेम ओवर फटम ऐसी चलो आगे जहां कन्फर्म ओ आगे चलो यह नॉन मेटलिक ऑक्साइड होता है यह होता है तो यह सीधा सीधा आपका सी हो जाएगा चलो बिना टाइम वेश्ट करते हो विच दा फॉलिंग ऑक्साइड इस मोस्ट एसिडिक इन नेचर इन सभी में से कौन सा जाद एसिडिक है यह मैं बताऊंगा आपको देखो जब आप टॉप टू बोटम आते हो जिसे बेरिलियम बेर महेंगे करके सरकार बहुत रही यह चारी है इन चारों के उक्साइड है कि यह पहले बात तो सैगुंड गूरू है तो यह आपका मेटलिक feast है मेटलिक को मैटलिक scrolling क्लीक अथे हैं धेक मेटलिक अक्साइड जो हैं वह बेसिक होते हैं आपको पता है अच्छा मैटली करेक्टर लेफ्ट राइट क्या होता है डिक्रीज टॉप टॉटम क्या होता है इंक्रीज तो नीचे वाले तो और ज्यादा मैटली को गें क्योंकि मैटली करेक्टर टॉप टॉटम इंक्रीज होता है तो यह और ज्यादा मैटली कोगे और इनके metallic oxide जो होंगे highly metallic oxide जो होंगे वो क्या होंगे और ज्यादा basic होंगे लेकिन हमें क्या पूचा है acidic पूचा है तो basic का तो पता लग गया barium oxide तो acidic इसका बिल्कुल opposite barium oxide तो correct answer है भी इतना सोचना पड़ता है इसमें तेगे न repeat कर देता हूं metallic character left to right decrease होता है top to bottom increase होता है तो जहर सी बात है ज्यादा metallic barium है इसका oxide ज्यादा metallic है तो ज्यादा basic होगा तो कम basic कौन हुआ beryllium oxide यानि कम basic अलग अब acidic की बात आगी तो यह ऊपर वाला हो गया next question है फोर यह भी आपको करता है करना है hint दे रहा हूं इसमें से एक turning point है बताइए एक turning point है और यह खेल खतम फूर्थ का राज करेक्ट है बेरी गूड राज बैक टू बैक दो परफेक्ट आंसर दिये है और जो एक ज्यादा आंसर देगा ना फिर मैं उसको हटा दूगा एक turning point है हेम अंतारिया गलत है रागाव गलत है भूमी का ठीक है बहुत बढ़िया भूमी का एक turning point है यह तो हिंट है अंजली वंस गलत है हिमांसी गलत है अंसिका गलत है खुश्बू ठीक है श्रिष्टी गलत है हर्श गलत है और वर्शी गलत है निखिल खत्री ठीक है तो सही आंसर है आपका मैं बता दू डी डी पैसे देखो टॉप टू बोटम साइज क्या होता है बहादूर अली गया इन तमिल ही होता है तो यहां पर या ने और या ये खुर्ण ग करवाण या पर begr रशी च्होटा होता है औरज बढ़ा होता ह्ट है तो यहां जाएंगा रषी तो यहां क्अठीक और सैज ज्यादा होता है तो इस पर स्पेसल ज्यान रखना ऐसा में पी ब्लोक में भी आएगा और ठीक है अगला कोशन है नमबर फाइफ अच्छा रीजन क्या होता है इसका रीजन होता है पूर स्क्रीनिंग इफेक्ट पूर शिल्डिंग इफेक्ट बताता हूं मैं पूर शिल्डिंग इफेक्ट क्यों होता है सक्क्रीनिंग के gift का सबसे बहुत जबरदस्त होता है वक circuit का t 불 dan दि कश्राब होता है गेलिम तक आते आते डी आ जाता है इसलिए स्क्री इफ्च्रीनिट करह जबर जाता है क्योंकि एक ही electron आप nucleus से attract हो जाएंगे डेखो screening effect दो तरह के होते हैं एक poor और एक good टीख है तो good screening effect में तो वही बाहरी electron का nucleus connection तूट जाएगा पूर screening effect में बाहरी electron का nucleus connection जड़ जाएगा elaborate करने के लिए पीडोग element को जरूर देखना कोड़न नमब्ड 5 है जैड की value है वर्वन फोर वो कह रहा है कि बताइए यह रिसेंटली हाली में डिसकवर हुआ है यह अलिमेंट तो बताइए यह किस फैमिली और किस ग्रूप में होगा और इसकी एलेक्ट्रोनी कॉनफिग्रेशन क्या होगी तो वन वन फोर है यार बड़ा सिंपल है मैं तो इसको यह भी नहीं बोलूँगा इसको पूरा अच्छी तरह से करो ज़रूरत ही नहीं है देखो सीधा सीधा सा आप यह चीज़ याद रख आपने पहले याद रख रख किया है टू टैन एट्टीन थाड़ी सिक्स फिफ्टी हो गया और वन वन फोर की बात करें यह तो एटिन गुरूप है आप पीछे जाओ तो आपको पता लगए यह फॉर्टिन गुरूप में आ रहा है पौंशी अच्छी फैमिली होती है कार्बन फैमिली तो कार्बन फैमिली है और एलेक्त्रोंग को इंफिग्रेशन आप पर सब्सक्राइब करेक्ट आंसर जो होगा वह आपका यह ज़्यादा जाने की जुरूती नहीं हो गया क्योंकि बाकि कोई कारून फैंबली नहीं कि लिए यह देख आपका ऐसा का ऐसा लिया गया है कहां से एंसी आरटी एक्जांपलर से इन में से कौन सा स्टेटमेंट्क गलत है डज मोट एग्री एग्री नहीं करता है बताएं तो liquoroires के कोई भी एक बता दो है कौन सा स्टेटमेंट एगरी नहीं करता है को की वी एक बता दो सक्सम ठीक है, बंस ब्लगुल ठीक है, हिमांसी गलत है आरवसी ठीक है, अंसिका ठीक है, क्रिस गलत है, सृरष्टी ठीक है, प्राची ठीक है, राघव ठीक है बहुत बढ़िया दक्स ठीक है क्या बात है देखो इलेक्टोन गेन एंथेल्पी की बात करें तो वह क्लोरिन की ज्यादा होनी चीए तो यह एगरी नहीं करता है एक हो गया अच्छा मैटलिक रेडियस बिल्कुल ठीक है टॉप टॉटम इंक्रीज होती है तो यह भी आपका एगरी नहीं करता है तो ए और डी परफेक्ट आंसर यह तो बिल्कुल ठीक बताया इसमें तो कोई गलती है नहीं एन एन होता है वह लार्ज़र साइज का होता है कैटायन स्मोलर साइज का होता है आगे चलते हैं नंबर सेवन नंबर सेवन में बताओ कि कौन सा ओर्डर बिल्कुल ठीक है आएक को लेकर कौन सा ओर्डर बिल्कुल ठीक है यह कोशन सबसे खास है इसका अंसर जिसका ठीक होगा ना उसके 95 प्लस अभी आज रिजल्ट आया है तो मैं बता रहा हूं कि अभी तक मेरे पास 37 स्टुडेंट्स का रिजल्ट आ चुका है जि ठीक है तो बहुत जल्दिन की एक वीडियो बनाएंगे देखते हैं कौन बच्चे इसका अंसर बता सकते हैं प्राची रागव राज क्रिस सारे गलत हैं खुश्बू गलत है अंजली गलत है इस बच्चे ने इसका जवाब दे दिया वह तो हो गया वाई 97 प्लस शृष्ट डाम है गलत है अब दढ़ सारे कहलंख हैं यह उड़ा मुझी न intr-s cierto क MAYOR कि बच्चा थिक है इसथ बस बात को पकड़ लेंगे कि कोई थेक नहीं है का आई वेरी गुड बैरी गुड एक बच्चा ठीक है बस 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 अब तक उसका नाम है राज राज अपना real name बताओ यार introduce yourself real name बताओ क्या नाम है राज नाम का लड़का तो शायद कोई नहीं पढ़ रहा है यहां पे एक answer correct है crispy गलत है राजी है बहुत बड़ी है राज इसका answer था none इन में से सारे गलत है ठीक है देखो simple सी बात है जो cation होता है जो cation होता है वो सबसे छोटा होता है फिर आता है parent atom और फिर आता है nion clear यानि जो negative वाले होते सबसे ज़्यादा बड़े होते हैं यह कह रहा है कि positive वाले बड़े हैं तो वैसे ही गलत हो गया यह कहा रहा है positive वाले बढ़े हैं तो वैushe गलत हो गया यह कहा है कि oh two negative यह जiphant अचीए था और दो वैसिकलत हो गया यह parent atom को बीच की आगवक रखे लेकिन है प्यरेंट को साइड में रख दिया और 2014 में बच्चों ने जो भी आंसर दिया था उसको ठीक कर दिया था विकॉज यह रॉंग प्रिंट था आगे चलते हैं अगले कोशन की तरफ तो यह हमारा नंबर एट बताइए इन में से मॉस्ट नेगेटिव इलेक्ट्रों गेन एंथेलपी का ओडर क्या होगा देखो मॉस्ट नेगेटिव ऑक्षिन फ्लोरिन ऑक्षिन फ्लोरिन अलुमीनियम केल्शियम कार्बन यार यह तो आपको तो पता हिए यह मॉस्ट नेगेटिव इलेक्ट्रों गेन एंथेलपी फ्लोर तो देखो यहां क्लोरीन तो है नहीं जहां नहीं है इस वह टादो एक अब बात आती है फ्लोरीन के इक तो फ्लोरीन का पता लग गया अब देख लो आप सबसे सबसे कम इलेक्टोन गिन एंथेलपी किसकी होगी तो जहर सी बात है अग्रेक्टोन गिनंते लिट्रेट के उती है इनक्रीज बोटम टेक्रीज होती है और अगर इन सभी को देखो गए तो सबसे बौटम में एक है जिसका नाम है कैल्सियम ठीक है तो आप ऐसे भी देख सकते हो कि Karbon Karbon आगया आपका 14th group में है उसके बाद आता है Calcium То Calcium तो Carbon तो Second period में Calcium तो आपका Third, Fourth period में आएगा Calcium तो बिल्कुल Down आगया Calcium का सबसे कम होनी चाहिए थी तो यहन्वी D option correct है 8th का D option correct है Because Calcium सबसे Bottom में आता है आप चाहो तो प्रेडिकٹेवल देख लेना ऑपका सिक्सेच लिए यह फिफ्टीं है तो यह उक्सेच यहां सिक्स्टीन ओगया और इंटीन मां गया ठीक है यह यह तो एक ही साइट मांगे सार kayak सारे कर्बन भी हो गया हैうわह तैन मा गया वह गया Amagia 20 होता है केल्सियम तो सबसे बोटम में केल्सियम ही हुआ और सबसे लेफ्ट में भी है केल्सियम तो जाहिर सी बात है यह एलेक्ट्रोन गेन तो करेगा ही नहीं इसी लिए आपकी डियॉप्शन करेक्ट हो गया नेच्ट है नॉमर 9 identify the wrong statement को identify करो और कितनी अजीब बात है अममंगेस्ट आईसो स्पीसिज स्मॉलर पॉजिटिव चार्ज जिस पर होता है के टाइन पर जिस के टाइन पर होता है स्मॉलर पॉजिटिव वह सबसे स्मॉल होता है क्या यह बात सच है पोजट्यव मैंने आपके समने दो पॉजट्य ले रहा हूं एक यह पॉजट्यूव और एक यह पॉजट्यूव इसमें स्मॉज़र पॉजट्यूट्य पर तो बताव क्या सोडियू सबसे च्छोटा है यह ईसी लिए यही आपका आंसर करेक्ट है यह पूछ रहा तो यह तो जिस पर होता है कि वो सबसे लार्जर होता है याद आपको नाइटोजन 3-2 सबसे लार्ग फिर ओट नेगटिव फिर फ्लोरी नेगटिव तो जिस पर जितना ज्यादा नेगटिव होता है बिल्कुल सच है सच बात है अगला कोशन बड़ा इंटरस्टिंग है कि अगर बताइए इलेक्ट्रों गेन एंथेलपी सोडियम पॉजिटिव की क्या होगी अगर सोडियम की आईवनाइजेशन एंथेलपी पांच पॉइंट एक इलेक्ट्रों वोल्ट है यानि सोडियम को में एक इलेक्ट्रों निकालने के लिए यह देखो पॉजिटिव और एक इलेक्ट्रों निकालने के लिए पांच पॉइंट एक इलेक्ट्रों वोल्ट एनरजी की जरूरत पड़ी ठीक है तो वह कह रहा है बत और एक जोड़ने तो एनरजी क्या हो जाएगी तो कितनी उतनी ही जितनी एड होने में लगी है उतनी ही रिलीज हो जाती है तो सही आंसर होगे आपका एक माइनस का 5.1 एलेक्ट्रम फॉल्ड लोजिकल कोशन ता यह और आगे चलते हैं दस्तों कोशन होगे आपके खतम 15 रहे स्पीसिज तो बता दो करेक्ट कौन सा है A B C D बताइए कि करेक्ट ओर्डर बताइए वन्स ठीक है दक्स गलत है रागव ठीक है इमान्सी रुतुजा गलत है स्रिष्टी ठीक है राज ठीक है रागव ठीक है भूमी का गलत है प्राची ठीक है खुश्बू ठीक है सही आंसर है आपका C very good देखो ज्यादा नेगिटिव का मतलब बड़ा साइज कम नेगिटिव ओके फिर पॉजिटिव फिर ज्यादा पॉजिटिव का और चोटा साइज तो यह बिल्कुल परफेक्ट ओडर है ठीक है य यहां कर देखें यह तो कह रहें कि पॉजिटिव का बड़ा साइज बिल्कुल गलत इनको तो वैसी गलत कर दो यह कह रहा है लार्जर नेगिटिव छोटा है और यह स्मॉल नेगिटिव बड़ा है बिल्कुल गलत सबसे ज्यादा होगी आंसर है कि दो दो बार आया है में में आयाइटी में में देखते हैं कि दिने बच्चों ने सही जवाब देवी दिया है वाई इतना तेजी से कि बहुत बढ़िया खुश्बू भूमिका निखिल अंसिका अंजली राज परफेक्ट सारे ठीक है अधिती खत्री ठीक है एमंताया ठीक है रागव ठीक है चलो अब हम कह सकते हैं कि सृष्टी ठीक है आगया टीन भी पढ़ रहे नीट की परप्रिपरिर्शन करने वाले इंब बहुत बढ़ी है देखो यह तो बास सबको पता लगी होगी कि क्लोरिनका सबसे ज्यादा होता है तो ज्यादा क्लोरिन यहां है यहां है तो इसको इसको क्रॉस कर दो किलियर अब बात आती है इनकी फ्लोरिन का दूसरे नंबर पर होगा मैंने बता दिया आपको तो क्लोरिन के बाद फ्लोरिन दूसरी नंबर पर यहां है तो बी ऑप्सिन करेक्ट है दो बा सबसे बड़ी कि राज ठीक है आज तो वही राज गुड़ गुई अंची का गलत है अंजली ठीक है हिमान्ची ठीक है रागव गलत है निकल गलत है भूमी का स्रिष्टी गलत है कुश्बू गलत है रुटुजा गलत है प्राची ठीक है करेक्ट आंसर है अब यह तो थोड़ी दिर पहले बतायता है बड़ा साइज केल्सियम का बड़ा क्यों केल्सियम आपका पता है फोर्थ पीरियड में आता है ठीक है केल्सियम का आता है लीथियम सोडियम लीथियम सोडियम के जुरूत भी नहीं पड़ेगी यार बेर महंगे करके तो यहां पर बेर महंगे करके यानि आपका इस वाले पॉर्शन में सबसे ज़्यादा अगर आप देखोगे तो यह सेकिंड गुरूप पहले पिरियड में तो कौन होता है यह सेकिंड है यह अच्छा मेगनीश्यम का पे यह praying यह थर्ड में आरा है और फॉस्फुरस और क्लोरीं यह वी थर्ड माता है तो सबसे निचे कोन आता है powin दूसरा ग्रूप ऐственगाट सबसे नीचे कर सबसे बड़ा साइस compensation हो गया ना लोजिकल इस्तेमाल बाकिव को आप डेख करने के लिए ठीक है तो बाकियों को बेसक से मत देखो चलते हैं अगले को इस शोर्थ नमबर 14 अमंग सबसे बढ़ी कहा है बहुत बढ़िया राज फिर से ठीक रागव ठीक सब ठीक करेक्ट आंसर आपका बी केलसिम का साइस सबसे बढ़ा है कैटाइन सबसे बढ़ा और फ्लोरिंच छोटा और बाकि कहीं भी ऐसा नहीं है एक ना यहां सीजिंट बढ़ा है फ्लोरिंच छोटा है किसकी सबसे ज़्यादा एनरजी लगेगी इलेक्टरों को निकालने में ठीक है हाइस्ट आइसन एन्थेल्पी बताइए कौन है वह बड़ा सिंपल सांसर है बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है आंसर आचुका है हाइस्ट अंजली गलत है राज गलत है अब की बार राज गलत भई घूमी का गलत है अंशी का गलत है ऑफ गलत देख रहा हूं मैं बिल्कुल ठीक देख रहा हूं आप अपना अंसर बताओ हिमांसु यादव यह ठीक है वह यह और बाकी तो अब तक सारी गलत है कितने नाम बोलू मैं करेक्ट आंसर था डी और लोजिक पता क्या है यहां पर पी में हाफ फिल्ड और मोर स्टेबल हैं कई बच्चे कहेंगे सर यह तो यहां भी है लेकिन आप देखो ना यहां आरगन है यानि यह आपके बोटम में जा रहा है भी है मैं बता दूं किलियर करके यह फॉस्फॉरस है ना पाटेकर आज और यह आर सैनिक है तो बोटम में जाओगे तो तो साइज बढ़ेगा अब जितना साइज बढ़ेगा इलैक्ट ना रहम से निकल जाएगा तो लो हो जाएगा नसने तैल्पी आइस्ट किस कि वह इसी कि यह बाकि सारे नोर्मल केसे वागी सारे पी थ्री इस मोर्स टेवल देन पी वन और पी टू ठीक है नेक्स्ट को स्टम मैं आपको करके दिखाता कि है आनसर है नहीं क्यों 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 न accelerator में किया अलेगले चैप्टर में आने वाला है तो इन्होंने पहले हाख बड़ा सिंपल बे में बता एता हूं कि यह एक bond है FF का bond है और यह CLCL का bond है किसको तोड़ना आसान है यह साइज बड़ा होता है और साइज बड़ा होता है तो शेर किये हुए एलेक्रोन में एलेक्र town-electron repulsion आपके तो एलाक्रों बडर हुए है यह थोड़ है ट्योड़ी एनर्जी भी द shorts जाएगा यह थी यह बहुत पॉपलर केसे फ्लोरिन का अच्छा और आगे देखे तो एलेक्टों गेन एंथेल्पी यारे तो सियल की सबसे ज़्याद होती है याद है एलेक्टों गेन एंथेल्पी यह थे माइने 349 यह भी गलत है उन्हें काया तो यह दोनों के दोनों ऐसे हैं जो करेक्ट पिक्चर नहीं दिखाते बाके बिल्कुल ठीक जा रहे हैं ठीक है एलेक्टों नेगेटिविटी वास्तव में फ्लोरिन की सबस्याद होती है आपको पता है 4.0 पूरी प्रेडिक्टेबल में सब ज़्याद इसी क्यों ठीक है ऑक्षिडाइजिंग पावर को बोलते हैं रेडक्शन रेटक्शन होता है गेन ऑफ लैक्टों की बात करें तो फ्लोरिन है वो इजली सेड़ पे रेलेक्टों में तरफ गेन कर लेता है यह है यह भी आपका अगले चेप्टर में तो इसलिए ज़्यादा भी डिटेल में डिसकर नहीं कर सकते सैवंटी ने साइज का ओडर रहा साइज फिर आगया कितनी बार साइज को सुना हुए है बताए यह एवी सीडी साइज फैक्टर कि सैवंटीन का देखतें कितना संसर क्रेक्ट झाल तरह है है मत फिक है प्राची ठीक है दक्सका जलत जह्याज अनजली ठीक है राज ठीक है वन्स ठीक है और वसी गलत है भूमी का गलत है अंसी का गलत है करेक्ट आंसर है अब तो समझ जाओ यार जिस पे जितना ज़्यादा नेगेटिव चार्ज होगा वह बड़ा साइज होगा फिर छोटा साइज यह न्यूट्रल यह पैरेंट अटम है तो बीच में आना चीए फि सबसे कम आयनेशन एंथेल्पी किसकी है मैं थोड़ा करेक्ट कर दूँए च्छाए आएगा बागे सारा ठीक है तो बताव सबसे कम एनरजी कहां लगे कि और इलेक्ट्रों रिमूव निकल जाएगा बताईए अबी सीडी बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया हिमांसी सक्स रागव गलत है प्राची ठीक है भूमी का ठीक है सही आंसर है यहां इलेक्ट्रों बढ़ा इजली निकल जाएगा कि चाहता है कि एक इलेक्ट्रों निकल जाए और नोबल गैस को नफिग्रेशन हो क्लियर अचा नाइंटिन में कहा गया है कि कि किसकी ग्रेटेस्ट करता है ना उसे बोलते हैं और जो एक्षएट्यूट्र करता है उसे बोलते हैं तो इसमें जो ज्यादा बेस होगा वो जल्दी कर लेगा बेस कहा होते हैं बेस होते हैं आपके राइट ऑप्र केम ज है तो इसलिए यह सबसे ज़्यादा होगा ज्यादा डीटेल आपको चैप्टर नमबर सेवं में मिलेगी इसमें अभी तो ज़्यादा डिसकास हम नहीं कर सकते नमबर ट्वंटी नमबर ट्वंटी में फिर से काया विच्वन इदान नॉट अकॉर्डेंट दे प्रॉपर्टी यह तो वही कोशन उपर वाल आ गया बॉंड इसकी कम होती है फ्लोरिन की एलेक्ट्रन एलेक्ट्रन रिपल्सन ठीक है और एलेक्ट्रो नेगटिविटी वही कोशन र अश्यूरुन छक्रत्त ज्यादा होती आ इसमें एक ही है एक यह अंसर आपका यह रहा बॉन्ड इसे नंटैल्पी ठीक है तो फ्लोरिन की बॉन्ड इसेन एंटैल्पी कम होती है क्योंकि यहां छोटा साइज होता है इलेक्ट्रोन एलेक्ट्रोन रिपल्सन यह पहले पहले कि रिडाई जो बताओ इन चारों में से कौन सा ओडर पर फैक्ट है एक आंसर परफेक्ट है अज़िकुड हमांसी प्राची इस रिष्टी तीनों ठीक अंजली खुश्बू राज तीनों ठीक अदिती ठीक है अदिती शिरफ एक से भुमी नहीं ठीक है सक्सम ठीक है एक और ऑंसर वह सी वाला जो है वह वह उन्होंने बदल दिया वह स्क्रीनिंग इफेक्ट था वो हटा दिया नोंने तो यह आपका यह वैसे याद रखना नीट में सिर्फ एक यॉप सनाएगा वह तो एक दो सबसे बड़ा साइज है वेरी गुड़ प्राची अंजली बंस गलत है सक्सम स्रिष्टी अक्षत यह ठीक है अंसर है सबसे बड़ा साइज है ओटू नेगेटिव का सबसे छोटा साइज है अलमीनियम थ्री पॉजिटिव का तो वही कह रहे हैं क्या यह सिग्निफिकेंट इं क्रीज हो रहा है ठीक है अगला कुछ्टन इन सभी में से कौन सा रॉंग है गलत बताना है तो गलट मैं अगर आप देखोंगे तो फर्स्ट आयनाइसन एंथेलपी आएसन एंथेलपी का दूसरा नाम होता है आएनाइसन पोटेंशिल तो बेरियलियम की और बोरोंट में से किसकी ज़्यादा होती है बेरलिम की ज़्यादा होती है इन्होंने गलत दे दिया तो यह कह रहा है यह रॉंग बता हो तो यह रॉंग है लेकिन यह ज़्यादा बेसिक है क्योंकि ज़्यादा मेतलिक है पोटैशियम ड़ोग्रूव सेकिंड लास्ट कोशन में आगे हम 24 में फिर्स आइनसन इन्थैलपी बतानी है इन में से बताओ सबसे ज़्यादा आइनसन इन्थैलपी फिस्ट किस्म होगी कि सबसे ज़्यादा बताने आपको फर्स्ट अनसर एन ठेलपी किसमें होगी नहीं वह ईंफ ही करेक्ट है अंजली गलत है पराची गलत है पराची बेरियलियूम का साइज तो छोटा है क्रेक्टा आंसर है नाइट्रोजन में होती है क्यों हाफ जो मॉर श्टेवल बेरियलिय नैडोजिन की सबसे ज कौंट गलत होगी थे hadda सबसे कम किसकी कि होगी तो पहले बैलियलियम फिर बोरं Every प्र कारबन फिर नैटोजन फिर औक्शिजिन इन बचला पता लगए सबसे कम किसकी होगी क्योंके बचसकर सकता है सबसे कम किसकी को अब very good very good boy प्रोड की तो गलत बोल रहेंगे कि वेरलियम तो एक्सेप्शन केस में आ गया ना टू एस और बिटल आर मोर ख्लोज तू दन न्यूक्लियास या फिर बोलो टू एस और बिटल आर कंप्लेट ली फिल्ड तो बोरों की सबसे कम होगी करेक्ट आंसर आपका एपसन लिए बेर कोशन नंबर टॉंटी जिन बच्चों ने अच्छी तरह से समझ लिए उनके लिए बहुत से कोशन आसान होगे इस चैप्टर के आपके निसी आटी के दो कोशन सुरू से बोल रहा हूं मैं इन में से कौन दर स्टेट्मेंट रोंग है बॉंड एनरजी एप्टू की है तो प्लोरिन की ज्यादा होती है यह स्टेट्मेंट गलत है यह थे आपके वह 25 कोशन जो नीट और मेंस के थे बहुत से चीज़ें ऐसी हैं जो आपके ब्रेन को और ज़्यादा शाफ कर देगी इसमें प्रैक्टिस करते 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 ठीक है तो अगली क्लास जो की ओफ प्रैकल बॉंडिंग के साथ